Hello friends, welcome to my channel. आज की वीडियो में हम Abhijnana Shakuntalam का Act 5 डिस्कस करेंगे। जैसा कि पिछली वीडियो में आपने देखा होगा कि शकुंतला को दुर्वासा ऋषि से श्राप मिल चुका है और अब पता नहीं शकुंतला का क्या होगा। इस वीडियो में यानी Act 5 में हम देखते हैं कि शकुंतला की जो एब्सेंट माइंडेडनेस थी, वो अपने ख्यालों में उसका जो खोया हुआ, वो अपने ख्यालों में खोई हुई थी, अपने सपनों में खोई हुई थी, इसका अब उसकी लाइफ पे क्या असर पड़ने वाला है और इसकी कितनी बड़ी कीमत उसे चुकानी पड़ेगी। तो फिर ये जो सीन है वो राजा के दरबार में शुरू होता है। दरबार में राजा, जैसे ही राजा दुष्यंत अपने रोज़ रोज़ के जो उनके काम होते हैं, दरबार के, राजा के काम होते हैं, वो सब ख़त्म करते हैं। ख़त्म करके अपने सिंहासन से उठते हैं और विदूषका के साथ वो म्यूज़िक रूम में जाते हैं, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा टायर्ड हो गए होते हैं, तो फिर उनको म्यूज़िक सुनने से बहुत रिलीफ होता है। जैसे कि हम जानते हैं कि एक राजा के सर के ऊपर बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती है, पूरे जो देश का है उसका दायित्व होता है, हर तरह का दायित्व होता है, तो बहुत प्रेशराइज्ड होते हैं और इसीलिए वो बहुत ज़्यादा टायर्ड महसूस कर रहे होते हैं। लेकिन जो म्यूज़िशियंस लोग होते हैं वो राजा की और ज़्यादा प्रेज़ करते हैं, उनके बारे में अच्छा अच्छा कहते हैं कि राजा है, राजा कभी टायर्ड नहीं हो सकते, उनकी वजह से तो हम सब लोग सेफ़ हैं, उन्होंने ही तो हम लोग को बचा के रखा है, हम चैन की नींद सो पा रहे हैं, राजा कितने पराक्रमी हैं, कितने जाबाज हैं, राजा के जैसा और कोई हो नहीं सकता, ऐसा सब कहने लगते हैं। तो राजा का जो है, उनका जो स्पिरिट है, जो कॉन्फिडेंस है, जो टायर्डनेस है, वो दूर हो जाता है ये सब सुन के। राजा की जो एक पत्नी है रानी हंसावती, वो बहुत अच्छा गाना गाती है, तो फिर वहाँ पे म्यूज़िक रूम में वो भी होती है और वो राजा के लिए गाना गाना शुरू कर देती है। वो खुद गाना लिखती भी है और गाती भी है। लेकिन इस बार राजा अक्सर उनके गाने एंजॉय करते हैं, लेकिन इस बार वो अपने गाने में कुछ अटपटे से लाइंस कहती है। तो वो क्या अटपटे लाइन कहती है? वो कहती है, कह रही होती है कि मधुमक्खी को कि हे मधुमक्खी, तुम जिसने आम के पेड़ के, आम के पेड़ के फूलों का रस पिया है, उससे शहद बनाया है, तुम कैसे अब उस आम के फूल को भूल सकती हो? अब तुम्हें कैसे कमल के फूल में चैन मिल रहा है? तुम्हें जब आम के फूल का जो स्वीटनेस है जो तुम्हें मिल चुका है, उसके बाद तुम उसको भूल गई हो, भूल के अब तुम कमल के फूल के पास बैठ के वही स्वीटनेस वहाँ पे ढूंढ रही हो। तुम ऐसा कैसे कर सकती हो? कैसे तुम भूल सकती हो उस आम के फूल को, और कैसे भूल के भी तुम कमल के फूल के साथ बहुत चैन से रह रही हो? तो ये सब सुन के थोड़ा सा राजा को अजीब लगता है। फिर वो ये अज्यूम करती है कि शायद हंसावती जो है वो उनको आ, ताना मार रही है या फिर कुछ अपना दुख बता रही है, क्योंकि एक समय हुआ करता था जब राजा की रानी हंसावती बहुत ज़्यादा फेवरेट हुआ करती थी।
और राजा ज़्यादातर टाइम उन्हीं के पास रहते थे, बहुत ज़्यादा प्यार करते थे। लेकिन अब जो है राजा का इंटरेस्ट रानी हंसावती से कम हो गया है, वो उनका प्यार कम हो गया है। शायद इसीलिए वही चीज़ को वो डिस्क्राइब कर रही है। वो खुद को जो है सनफ्लावर मैंगो के फूल के साथ, आम के पेड़ के फूल के साथ कंपेयर कर रही है, जिसको राजा जो है मधुमक्खी है, वो भूल गए हैं और उनका ध्यान कहीं और है, कमल का फूल मतलब किसी दूसरी लड़की पे या कहीं और पे है। लेकिन फिर भी राजा जो है वो विदूषका को कहते हैं कि जाओ तुम रानी हंसावती से कह दो कि जो कविता उन्होंने लिखी और जो उन्होंने गाया है वो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आई और बहुत ही खूबसूरत और बहुत कमाल की लिखी हुई है। ज़रा अच्छे से कहना जैसे कि वो खुश हो जाए। बहुत दुखी लग रही है वो हमारी बिहेवियर की वजह से, तो उनको थोड़ा खुश कर दो। उसके बाद शकुंतला, गौतमी और शर्णगर्व, शरद्वत, ये सब लोग आ, और उनके साथ ही कुछ और भी शिष्य लोग होते हैं, वो लोग वहाँ पहुँच चुके होते हैं। तो फिर बाहर जो दरबारी खड़ा हुआ होता है वो उन्हें देखता है, उसके बाद उनको ग्रीट करता है। फिर वो राजा के पास जाके उनको बताता है कि जो ऋषि कण्व है उनके शिष्य लोग आए हैं और कुछ औरतें भी उनके साथ आई हैं। तो राजा बहुत ज़्यादा चौंक जाते हैं कि अरे इस वक्त ऋषि कण्व के शिष्य अचानक से क्या हो गया। तो फिर राजा बहुत क्यूरियोसिटी से बाहर जाते हैं और वो मन ही मन ये सोच रहे होते हैं कि कहीं उनसे कोई बड़ी गलती तो नहीं हो गई जिसकी वजह से ऋषि लोग गुस्से में आए गए आ गए हैं, कहीं उन्होंने अपने रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ में कहीं कमी तो नहीं छोड़ दी, या फिर गलती से किसी ऋषि का अपमान तो नहीं कर दिया, या फिर फिर से राक्षसों ने ऋषियों पर वार कर दिया, कहीं उनका रिचुअल ख़राब कर दिया, इसीलिए वो लोग आए हैं। ऐसा सब कुछ सोचते सोचते उनका एक असिस्टेंट होता है वेद्रावती, वो वो भी उनके साथ जाती है बाहर और वो समझाती है कि नहीं नहीं राजा जी, आप कभी कुछ गलत कर ही नहीं सकते, आप तो अपना सारा रिस्पॉन्सिबिलिटी बहुत अच्छे से पूरा करते हैं। मुझे लगता है कि आपने उन लोगों को बचाया था ना, उनके यज्ञ वगैरह को बचाया था, तो फिर वो आपको शुक्रिया अदा कहने आए हैं, आपको thanks बोलने आए होंगे। तो फिर राजा कहते हैं कि हाँ भगवान करे ऐसा ही हो। फिर राजा उन लोगों के पास कुछ लोगों को भेजते हैं, कहते हैं कि हम पहुँच रहे हैं, तब तक तुम उन लोगों का स्वागत करो। पूरे रीति रिवाज और मंत्र वगैरह के साथ शास्त्रों में जैसे दिया गया है, जैसे ऋषियों का स्वागत किया जाता है, पूरे वैसे ही रीति रिवाज के साथ उनको स्वागत करना, और वैसे ही उनका स्वागत किया जाता है। उसके बाद राजा उनसे मिलते हैं। बीच में शकुंतला खड़ी हुई होती है और चारों तरफ बाकी सारे शिष्य, स्वर्णगर्व, गौतमी सब खड़े हुए होते हैं। राजा को वो सब देख के ऐसा लगता है जैसे पत्तों के बीच से कोई एक बहुत खूबसूरत सा फूल निकल रहा है। शकुंतला उनको फूल जैसी दिखती है और उसने हालांकि घूंघट डाल रहा डाला हुआ होता है, उस घूंघट की वजह से उनकी खूबसूरती थोड़े कम मतलब छुपी हुई लग रही होती है, जैसे उनकी चमक को वो घूंघट छुपा ले रहा है, लेकिन फिर भी वो घूंघट से इतनी ज़्यादा खूबसूरत दिख रही होती है कि राजा सोचने लगता है मन ही मन, अरे इतनी खूबसूरत लड़की ये है कौन? उसके बाद वो सोचते हैं कि नहीं नहीं, मैं ये गलत कर रहा हूँ, इसको देख के पता चलता है कि ये शादीशुदा है और ये किसी ऋषि की पत्नी है और ऊपर से मैं किसी ऋषि की पत्नी के ऊपर ऐसे देख रहा हूँ, ऐसी नज़र डाल रहा हूँ, नहीं नहीं, ये पाप है, मैं ऐसा नज़र नहीं डाल सकता। तो यहाँ पे हमको पता चलता है कि ऋषि दुर्वासा के श्राप का असर हो चुका है और दुष्यंत शकुंतला को भूल चुके हैं। उनके सामने खड़ी है शकुंतला, लेकिन फिर भी वो अपनी पत्नी को पहचान नहीं पा रहे हैं, उनको किसी और की पत्नी समझ रहे हैं। तो फिर ऋषि कण्व ने शर्णगर्व के हाथों एक मैसेज भेजा हुआ होता है, एक संदेश। शर्णगर्व पहले राजा से उनका हालचाल पूछता है, राजा भी शर्णगर्व को उनका हालचाल पूछते हैं कि कैसे है, आश्रम में सब कैसे है, सब खैरियत तो है। उसके बाद शर्णगर्व कण्व का जो मैसेज है वो राजा को देता है। उस मैसेज में, संदेश में ये उन्होंने कहा होता है कि हे महाराज, आपने भले ही मेरी अनुपस्थिति में मेरी बेटी के साथ शादी की है, गंधर्व मैरिज से गंधर्व विवाह किया है, और मैं इस शादी को जो है अपनी जो मान्यता है, अपनी जो स्वीकृति है वो मैं देता हूँ। मैं आप लोगों की इस शादी से अग्री हूँ और आप लोगों को आशीर्वाद भी देता हूँ और आप लोग को धन्यवाद भी कहता हूँ कि आपने मेरी बेटी को अपनी रानी बनाने के लायक समझा। और आ, मैं अगर मेरी बेटी से कोई गलती हो जाए तो उसके लिए उसे माफ़ कर देना, वो नादान है, महल के तौर तरीके वगैरह नहीं जानती, उसको थोड़ा समय लगेगा। और मैं आपकी अमानत जो है और वो आपकी मेरी बेटी आपके जो बेटे की है माँ बनने वाली है, आपके चिराग को जन्म देने वाली है, इसीलिए मैं अपनी बेटी को आपके पास भेज रहा हूँ, आपकी अमानत को आपको लौटा रहा हूँ, आप इसे संभालिए। अब आप ये अब अभी अपने पति के साथ यानी आपके साथ और अपने बच्चे के साथ रहेगी। तो फिर राजा जो है वो बहुत ज़्यादा शौक में आ जाते हैं कि अरे ये क्या कह रहे हैं आप लोग, मैंने तो इनसे कभी शादी ही नहीं की, मैं तो इन्हें जानता भी नहीं हूँ, ये कैसे मेरी पत्नी हो सकती है, इनका जो बे, बेटा है वो मेरा बच्चा कैसे हो सकता है, ऐसा हो ही नहीं सकता। क्योंकि राजा ऑलरेडी शकुंतला को भूल चुके हैं और उनकी ये बात सुन के सब लोग गौतमी, शर्णगर्व, शकुंतला सब बहुत शौक हो जाते हैं, बहुत ही ज़्यादा। और शकुंतला सोच रही होती है कि उसे इसी बात का डर था कि कहीं राजा उसे धोखा ना दे दे, उसका इस्तेमाल करके बाद में उसे अपनाने से इनकार ना कर दे, और ये उसका ये डर सच हो गया, वो बहुत ज़्यादा कांपने लगती है। फिर शर्णगर्व जो है वो बहुत ज़्यादा गुस्से में आ जाता है और कहता है कि राजा ये आप क्या कह रहे हैं, हमने तो बड़ी-बड़ी बातें सुनी थी कि आप अपने ज़ुबान के कितने पक्के हैं, ये है वो है, एक तो आपने मेरी बहन से शादी कर ली बिना किसी को बताए, वो भी गंधर्व विवाह के ज़रिए मेरी भोली भाली बहन को फंसा लिया, और अब आप उसे पहचानने से इनकार कर रहे हैं, जब वो वो भी तब जब वो आपके बच्चे की माँ बनने वाली है, आपकी पत्नी है।
आपका मन हुआ, आपने उसकी खूबसूरती पे आपका दिल आ गया, आपने उसका इस्तेमाल करके छोड़ दिया। नहीं नहीं, आप ऐसा नहीं कर सकते, मैं सोच भी नहीं सकता कि आप इतने गिरे हुए निकलेंगे। तो फिर राजा कहते हैं कि चुप करो तुम, गिरा हुआ मैं नहीं, गिरा गिरी हुई तुम्हारी ये बहन है, पूछो उससे कि बच्चा किसका है, हमारा नहीं है और ना ही मेरी इनसे शादी हुई है, अगर होती तो मुझे याद नहीं होता, मुझे तो कुछ भी याद नहीं आ रहा है। तो शन्नगर्व कहते हैं कि अरे क्या बात है, एक तो आप गलती करते हो, मेरे पिताजी को पूछे बिना उनकी बेटी से आपने शादी कर ली, एक चोर की तरह आपने शादी की है, चोरी छुपे शादी की है, लेकिन फिर भी मेरे पिताजी का बड़प्पन देखिए कि वो आपको सज़ा देने के बजाय, गुस्सा करने के बजाय आपको खुशी-खुशी अपना रहे हैं, दामाद का सम्मान दे रहे हैं, अपनी बेटी को भी आपके पास भेज दिया उन्होंने, और आप उनके इस सम्मान का ये सिला दे रहे हैं। राजा कहते हैं कि माना आपकी बहन बहुत सुंदर है, लेकिन मैं ऐसा नहीं हूँ, मैं अपने जो है प्रिंसिपल्स का, अपने उसूलों का बड़ा पक्का हूँ, किसी और की पत्नी को मैं अपना, अपनी पत्नी नहीं कह सकता। आपको क्या लगता है ये बहुत खूबसूरत है तो फिर इसकी खूबसूरती से मैं मोह लूँगा, किसी और की पत्नी है फिर भी ये जानते हुए भी इसकी खूबसूरती की वजह से अपना लूँगा, इसके बच्चे को अपना लूँगा? पूछिए इससे, ये झूठ बोल रही है, मुझे पता है ऐसी लड़कियों को, ये पक्का अपना जो पाप है वो छुपाने के लिए ये सब कर रही है, इसकी शादी नहीं हुई, इसका जो बच्चा है वो किसी और का बच्चा है और अब उस लड़के ने जो है उसे छोड़ दिया है और अपने पाप को छुपाने के लिए उस पाप को ये मेरे सर मढ़ना चाह रही है। ये चरित्रहीन लड़की है, मैं बहुत जानता हूँ ऐसी सारी लड़कियों को, और ऊपर से मेरे ऊपर थोपना चाहती है, मेरी रानी बनकर रहना चाहती है, इस बच्चे को हथियार बना के महल के सारे ऐशो आराम पाना चाहती है। कितनी चरित्रहीन है, अपनी बहन को पूछिए, झूठ बोल रही है ये, आप इसका विश्वास कर रहे हैं? उसके बाद शन्नगर्व जो है वो शकुंतला से कहता है कि लो बहन अब तुम ही समझाओ। शकुंतला उसके बाद गौतमी कहती है कि नहीं नहीं ऐसा नहीं है, शकुंतला तुम अपना घूंघट उतार लो, तुम्हारा चेहरा देखने से वो पहचान पाएंगे, शायद वो पहचान नहीं पा रहे हैं। शकुंतला घूंघट उठा लेती है, लेकिन फिर भी राजा उसे नहीं पहचान पाते। हालांकि शकुंतला को ऋषि कण्व ने मना किया था कि अगर कुछ उल्टा सीधा वो बोल दे तब भी या गुस्सा करे तो तुम पलट के जवाब मत देना, लेकिन शकुंतला यहाँ बहुत ज़्यादा गुस्से में आ चुकी होती है और वो कहने लगती है कि अरे आपने मुझे आ, कहा कि आप मुझसे प्यार करते हैं, ये वो बड़े-बड़े वादे किए, मैं तो मना कर रही थी आपको, फिर भी आपने मुझे बार-बार समझाया, मुझे भरोसा दिलाया, मेरा भरोसा जीता, मुझसे शादी किया आपने, और ऊपर से आपके बच्चे की मैं माँ भी बनने वाली हूँ, मुझे अपनी रानी बनाने के वादे तक किए आपने, और अब आप ये कह रहे हैं, अब आप कह रहे हैं कि आप मुझे नहीं पहचानते, मतलब आपने मुझे इस्तेमाल किया, इतना बड़ा धोखा दे रहे हैं आप मुझे। क्या आप जैसे राजा को ये सब शोभा देता है? क्या मिला आपको ये सब करके? क्यों किया आपने मेरे साथ ऐसा? ऊपर से आप, आप मेरे ही चरित्र पे लालछन लगा रहे हैं। मैंने आपके अलावा किसी और वो लड़के के बारे में कभी सोचा भी नहीं है। और ये बच्चा भी आप ही का बच्चा है, भगवान इसके साक्षी है, भगवान तो जानते हैं ना सब कुछ। और आप अपने सच से मुकर रहे हैं, अपने रिस्पॉन्सिबिलिटी से मुकर रहे हैं। आपका मन भर गया, आपने मेरे साथ खेल लिया और अब आप मुझे छोड़ रहे हैं। आप कहना क्या चाहते हैं कि आपको मुझे, मैं याद नहीं हूँ? ऐसे कैसे कोई अपनी पत्नी को भूल सकता है? या अपनी बाकी सारी पत्नियों से मिलके आपका मेरे पर से मन भर गया? उसके बाद वो कहते हैं कि रुकिए, मैं आपको अंगूठी दिखाती हूँ। प्रूफ, राजा पूछता है कि प्रूफ क्या है कि तुम मेरी पत्नी हो? साबित करो अपनी बात को। किसी ने देखा है, कोई है जिसने हमारी शादी देखी है? वो तो नहीं देखी किसी ने, क्योंकि गंधर्व विवाह तो अकेले में होता है, सिर्फ वही दोनों थे तो और कोई न था तो नहीं। फिर शकुंतला कहती कि रुकिए, मैं प्रूफ दिखाती हूँ, मेरे पास प्रूफ है। तो वो रिंग को निकाल के दिखाना चाह रही होती है, लेकिन जब वो हाथ में देखती है तो वो रिंग उसके हाथ में नहीं होती है, रिंग खो चुकी हुई होती है। तभी गौतमी कहती है कि क्या हुआ शकुंतला, रिंग नहीं है, कहाँ गई रिंग? तो फिर तभी शकुंतला सोच में पड़ जाती है कि रिंग गई कहाँ। तो इसे याद आता है कि गंगा नदी के किनारे रास्ते में उसने पूजा की थी, तो पानी में ऐसे उठा के जो पुष्पांजलि जैसे देते हैं वैसे पानी जल अर्पण भी करते हैं, वैसे ही उसने भी पूजा की थी और शायद उसी टाइम में उसकी रिंग जो है वो उसकी उंगली से फिसल गई होगी, नदी में खो गई होगी और उसे पता नहीं चला। और वो रास्ते भर अपने पति से मिलने के एक्साइटमेंट में और अपने राजा से मिलने के ख्यालों में इतनी खोई हुई थी, उसे रिंग का भी ध्यान नहीं रहा। मतलब दुर्वासा ऋषि के साथ जो गलती शकुंतला ने की थी वही गलती उसने वापस नदी में आते हुए भी रिपीट कर ली। अगर यहाँ पे उसने ध्यान रखा होता तो फिर रिंग उसके पास होती और राजा के पास, राजा को वो प्रूफ देती, राजा को सब कुछ याद भी आ गया होता है। लेकिन फिर एक बार शकुंतला की लापरवाही और उसके ड्रीम वर्ल्ड में रहने की आदत जो है वो उस पर भारी पड़ गई। तो फिर ये सब सुन के राजा और ज़्यादा गुस्से में आ जाते हैं, कहते हैं कि लो अब ये एक और बहाना शुरू, मतलब अपनी बात बनवान बनवाने के लिए तुम एक के बाद एक के बाद एक झूठ बोलती जा रही हो, कैसी चरित्रहीन लड़की हो, तुम्हें कोई शर्म वरम है कि नहीं? किसी और के बेटे को मुझ पे थोपना चाहती हो? सब जानते हैं मैं कैसा इंसान हूँ, ठीक है, और मैं इतना भी गिरा हुआ नहीं हूँ कि किसी और की पत्नी को अपना कह लूँ, किसी और के बच्चे को अपना लूँ, जस्ट because क्योंकि तुम बहुत सुंदर हो, इसीलिए तुम जाओ यहाँ से। और सारे ऋषि वगैरह को कहते हैं कि आप लोगों से मुझे ऐसी उम्मीद नहीं थी, वो ऐसा झूठ बोल रही है, ऐसा चाल चल रही है मेरे खिलाफ, मुझे बदनाम कर रही है और आप लोग इसकी बातों में आ रहे हैं। आप लोग भी, आपको लोग को लगता है कि मैं ऐसा कर सकता हूँ सच्ची में? आप लोग आप लोग क्या मुझे नहीं जानते? मैं सालों से आप लोगों के ऊपर राज कर रहा हूँ, मैंने कभी किसी के साथ ऐसा कुछ किया है? कभी कभी सुना है आपने?
या फिर किसी ने भी मुझ पे ऐसा गंदा इल्ज़ाम नहीं लगाया। अब आप लोग कृपा करके जाइए यहाँ से या कुछ और अपनी बेटी को भी साथ लेकर जाइए। तो शन्नगर्व कहता है, शन्नगर्व गौतमी जो है वो सब वापस मुड़ के जा रहे होते हैं और शकुंतला को वहीं रहने के लिए कहते हैं। शकुंतला कहती है कि अरे आप लोग कहाँ जा रहे हो, मुझे साथ लेकर जाओ। तो फिर शन्नगर्व कहता है कि अरे तुम पागल लड़की, बेवकूफ़ लड़की, अब बहुत शौक था ना तुम्हें पापा को बिना बताए, किसी को बिना बताए प्यार करने का, शादी करने का, अकेले अकेले ही शादी कर लिया, किसी को बताया भी नहीं, किसी से पूछा भी नहीं, किसी की बात भी नहीं सुनी, किसी से तुमने का, का मतलब कंसर्न भी नहीं लिया, और अब देखो क्या हो रहा है, अब भुगतो तुम, तुम्हारा पति है, अब तुम हमारी नहीं हो, तुम पराई हो चुकी हो, हमारी बेटी नहीं रही, उनकी पत्नी हो, अब वो तुम्हारे साथ अच्छा करे, बुरा करे, जो भी करे उनका करने का अधिकार है। तुम्हारे पति तुम्हारे साथ जो करे वो तुम्हें सहना पड़ेगा, वही तुम्हारा धर्म है अब, और हम तुम्हें अब अपने साथ नहीं ले जा सकते क्योंकि तुम ऑलरेडी माँ बनने वाली हो और तुम्हें तुम्हारे पति के साथ ही रहना पड़ेगा। और राजा भी शकुंतला को अपनाने से मना कर देते हैं। शकुंतला वहीं पे बहुत पूरी तरह टूट जाती है, रोने लगती है क्योंकि उसे लगता है कि उसके पति ने उसे धोखा दिया है, वो पराई हो गई है, अपने घर वालों से भी पराई हो गई है, उसके घर वालों ने भी उसे छोड़ दिया और उसके पति ने भी उसे और अपनाने से इनकार कर दिया। उसने तो बस प्यार किया था और दुष्यंत पे बहुत ज़्यादा विश्वास किया था, लेकिन उसके बदले वो दुष्यंत से कहती है कि मेरे प्यार और विश्वास के बदले मैंने पूरी लॉयल्टी से आपसे प्यार किया और आपने मुझे ये सिला दिया, मैं कहीं की नहीं रह गई, मुझे कहीं का नहीं छोड़ा, कहीं मुंह दिखाने लायक नहीं छोड़ा, जबकि मेरी कोई गलती भी नहीं थी। वहाँ पे जो है फिर दुष्यंत थोड़ा सा उनको दया आने लगता है कि उसके रो रही होती है, इसीलिए वो अपने गुरु से पूछते हैं कि गुरुवर अब आप बताइए कि हम क्या करें। तो फिर गुरु कहते हैं कि एक काम करते हैं महाराज, आप इस लड़की को जो है मैं इसे अपने घर ले जाता हूँ, इसे मेरे घर रहने दीजिए तब तक के लिए जब तक इसका बच्चा पैदा नहीं हो जाता। राजा कहते हैं ऐसा क्यों? तो फिर वो जो ऋषि कहते हैं कहते हैं कि महाराज आपका अभी तक कोई बच्चा पैदा हुआ नहीं है और आपकी जो कुंडली है, जो एस्ट्रोलॉजी रिपोर्ट है वो कहती है उस हिसाब से आपका जो पहला बेटा पैदा होगा वो आ, कोई आम बच्चा नहीं होगा, वो बहुत ही भाग्यशाली होगा, बहुत तेजस्वी होगा, बहुत फेमस बनेगा, शक्तिशाली बनेगा, वो इंडिया का फ्यूचर बनेगा, हमारे जो देश है वो देश का वो फ्यूचर बनेगा। इंडिया तभी पुरु राज्य था, पुरु राज्य के नाम से यहाँ पे दिया गया है, तभी एंसाइंट इंडिया का नाम पुरु राज्य था।
तो वो पुरुवंश का वारिस होगा। तो फिर बच्चे को पैदा होने देते हैं, देखते हैं अगर बच्चा पैदा होने के बाद उसके पुरुवंश का जो मेन जो निशान है, अगर वो आपका बेटा है, गलती से भी है, तो फिर पुरुवंश का जो निशान है वो बर्थ मार्क उसके बॉडी पे पक्का होगा। और अगर बॉडी पे उसका बर्थ मार्क नहीं हुआ तो फिर इससे साफ पता चल जाएगा कि ये झूठ बोल रही है। तो वे तब तक के लिए इसे रहने देते हैं। फिर राजा अपने गुरु की बात को ना टालते हुए उनकी बात में हामी भर लेते हैं और जो गुरुवर है वो शकुंतला को अपने साथ लेकर जाते हैं अपने घर। लेकिन रास्ते में जो है शकुंतला रुक जाती है और रुक के रोने लगती है, अपने भाग्य को कोसने लगती है कि क्यों हुआ मेरे साथ ऐसा, मैंने किसी का क्या बिगाड़ा था, क्या प्यार करना गलत था, क्या मेरा विश्वास करना गलत था। और वो बैठ के रोने लगती है। तभी अचानक से ऊपर से एक बहुत रोशनी जैसा कुछ आता है, एक बहुत तेज़ रोशनी आती है, शकुंतला के ऊपर गिरती है और शकुंतला वहाँ से अचानक से गायब हो जाती है। ये सब देखकर जो गुरुवर है वो बहुत ज़्यादा चौंक जाते हैं कि अरे ये सब हुआ क्या, क्या वो लाइट थी, क्या कोई सुपर पावर था या कुछ, क्या शकुंतला, इसका मतलब ये तो नहीं कि शकुंतला कोई आम लड़की नहीं है, आखिर वो थी कौन और ऐसे कैसे गायब हो गई वो। वो वापस जाके राजा को सब कुछ बताते हैं और राजा भी ये सब सुन के बहुत ज़्यादा चौंक गए होते हैं। हालांकि उन्हें शकुंतला के बारे में कुछ भी याद नहीं होता, लेकिन अंदर ही अंदर उनको ऐसा लग रहा होता है कि जैसे वो किसी अपने से बहुत ज़्यादा दूर हो गए हैं, कोई उनका अपना बहुत तकलीफ़ में है, कोई ना कोई उनका अटैचमेंट टाइप का फील होता है शकुंतला से, पता नहीं क्यों वो वो चीज़ नहीं समझ पा रहे होते। और ये सब सुनकर उनको खुद पे डाउट होने लगता है कि कहीं शकुंतला सच तो नहीं कह रही, कहीं सच में वो उनकी पत्नी तो नहीं है, पर ऐसा कैसे हो सकता है, अगर वो उनकी पत्नी है तो फिर उन्हें याद तो होना चाहिए, वो ऐसे कैसे भूल सकते हैं। तो राजा भी यहाँ पे रेस्टलेस हो जाते हैं। यहीं पे एक्ट फाइव ख़त्म होता है। तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि वीडियो कैसी लगी, पसंद आई हो तो लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल बिल्कुल भी मत भूलिएगा। वापस अगली वीडियो में हम एक्ट सिक्स डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए गुड बाय, thank you.